अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। तो ये गोल्ड का चार्ट है, 2006 डॉलर के आसपास गोल्ड प्राइसेस चल रहे हैं। कल डेटा आया था यूएस का जो काफ़ी बढ़ा हुआ था, रिटेल सेल्स बढ़े हुए थे, कोर रिटेल सेल्स बढ़े हुए थे, जिसकी वजह से गोल्ड में दबाव आया। वैसे तो गोल्ड में पहले से ही काफ़ी दबाव था। दोपहर को ही साढ़े बारह बजे जब ब्रिटेन के इन्फ्लेशन नंबर्स आए थे तो थोड़ा सा हिंट मिल गया था कि आने वाले टाइम में हो सकता है कि और दबाव झे-, गोल्ड को झेलने को मिले, because inflation अगर वर्ल्ड में बढ़ती रहेगी तो वापस से इंटरेस्ट रेट बढ़ाने पड़ेंगे। और जैसे कि हम पिछले हफ्ते देख चुके हैं, यूएस में इन्फ्लेशन थोड़ी सी इंच अप हुई थी, उसके बाद आज ब्रिटेन में भी थोड़ी सी इंच अप हुई है कल, और रिटेल सेल्स बढ़े हुए हैं, तो फेडरल रिजर्व के पास काफ़ी एक्सक्यूज़ेस हैं वापस से इंटरेस्ट रेट बढ़ाने के लिए। दूसरी तरफ ईरान ने पाकिस्तान के जगह कुछ हमले किए थे, बताए, बताने के लिए कि कुछ उन्होंने टेररिस्ट अटैक, टेररिस्ट पे अटैक किया है, और उसके बदले में वापस से अभी थोड़ी देर पहले पाकिस्तान ने ईरान की जो रेंज है, उनका जो बॉर्डर है, उसके अंदर कुछ मिसाइल वगैरह फायर किए हैं। ये अब डेवलपिंग सिचुएशन है। पहले कल जब ये ईरान ने अटैक किया था तो मुझे ऐसा लग रहा था कि हो सकता है कि सिचुएशन रिजॉल्व हो जाए, बट आप वापस से रिटेलिएशन हुआ है, तो इस पर थोड़ी सी नज़र रहेगी। कुछ भी सिग्निफिकेंट रहेगा तो मैं आपको टेलीग्राम और Twitter पे बता ही दूंगा, तो मेक श्योर आपने चैनल सब्सक्राइब करके रखा है और मुझे टेलीग्राम और Twitter पे फॉलो करते हैं ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए कुछ भी ऊपर नीचे हो तो। आज जो है ईसीबी के मॉनेटरी पॉलिसी के मिनट्स हैं। पिछली जो उनकी मॉनेटरी पॉलिसी हुई थी तो उससे पता चलेगा कि कितने मेंबर्स जो हैं रेट कट या रेट हाइक के मूड में हैं। एक एफओएमसी मेंबर की स्पीच है शाम को छः बजे। सात बजे यूएस के अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स हैं, बिल्डिंग परमिट्स हैं, फिली मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स है। फिर रात को पौने नौ बजे ईसीबी प्रेसिडेंट की स्पीच है, उसका ख्याल रखिएगा। ये आज की मेजर डेटा है। बाकी गोल्ड प्राइसेस ने कल ज़बरदस्त क्रैक दिखाया। मैं आपको Market Commentary में लेवल रिफ़्रेश कर दिए थे मैंने। इनफैक्ट कल तो दो बार या तीन बार गोल्ड सिल्वर के लेवल रिफ़्रेश करने पड़े। I hope आप Market Commentary में होंगे तो कम से कम आपने ये जो क्रैक हो रहा था इसमें कोई बाइंग नहीं की होगी, because every time जब अपडेट हो रहा था तो मैं आपको बता रहा था कि गोल्ड वीक जोन में है। तो अगर अभी तक आपने Market Commentary ज्वाइन नहीं किया है, कर सकते हैं। paid signals और Market Commentary की जानकारी के लिए मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है। अभी गोल्ड दो हज़ार सात डॉलर के आसपास चल रहा है, ऑब्वियसली वीक जोन में है। आज का रेजिस्टेंस और आज का सपोर्ट क्या है, चलिए देखते हैं। आज का गोल्ड का रेजिस्टेंस है दो हज़ार बाईस डॉलर। सपोर्ट है आज का उन्नीस सौ अट्ठानवे डॉलर। ट्रेंड वीक बना हुआ है और एक बात ध्यान रखिएगा, अब 2022 से ऊपर गोल्ड का जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव नहीं होगा, फ्लैट टू पॉजिटिव होगा। मेन पॉजिटिव ट्रेंड होगा ट्रेंड डिसाइडर के ऊपर। ट्रेंड डिसाइडर आपको Market Commentary में देखने मिलेगा थोड़ी देर में। सिल्वर चल रही है बाईस डॉलर पचपन सेंट के आसपास, ये भी वीक जोन में है। कल इसके भी दो तीन अपडेट्स आए थे Market Commentary में। आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है देखते हैं। आज का रेजिस्टेंस है बाईस डॉलर बयासी सेंट का, सपोर्ट है आज का बाईस तीस का। ट्रेंड इसका वीक जोन में है। एक बात नोटिस की होगी आपने, अगर आप गोल्ड सिल्वर के आप चार्ट देख रहे हो तो, एक मिनट इसको ठीक कर देते हैं। ये आपने नोटिस किया होगा कि सिल्वर थोड़ा कम गिरा है और गोल्ड ज़्यादा गिरा है, तो गोल्ड में वीकनेस ज़्यादा है, तो उसका ख्याल रखिएगा। बाकी बाइंग तभी आएगी जब मार्केट पॉजिटिव जोन में जाएगी ट्रेंड डिसाइडर के ऊपर। अभी फ़िलहाल वीक जोन में है तो रखिएगा ख्याल। बाईस तीस के नीचे अगर सिल्वर निकल जाती है तो बाईस डॉलर तक जा सकता है, ध्यान रखिएगा। क्रूड ऑयल पे आते हैं। फाइनली क्रूड ऑयल एक थोड़ा सा रेजिलिएंट होता जा रहा है सत्तर डॉलर के आसपास, और जिस तरीके से वर्ल्ड वाइड कौन प्रॉब्लम चल रही है, आई एम नॉट सरप्राइज कि वापस से रिवर्स हो गया। ईरान और पाकिस्तान का जो इशू चल रहा है उससे क्रूड ऑयल के प्राइसेस पे असर पड़ सकता है, बिकॉज ईरान भी एक बड़ा क्रूड ऑयल प्रोड्यूसर है। तो आज का रेजिस्टेंस और आज का सपोर्ट क्या है क्रूड ऑयल का, देखते हैं। आज का सपोर्ट है इकहत्तर पचास का, रेजिस्टेंस है आज का तिहत्तर बीस का। ट्रेंड इसका फ्लैट है, तिहत्तर बीस के आसपास का ही ट्रेंड डिसाइडर है, उसके ऊपर जाके सस्टेन करेगा तो एक अच्छी तेज़ी आ सकती है। ध्यान रखिएगा सस्टेन करने की बात हुई है, ना कि ये विक्स की बात हुई है। ये जो आप ये देख रहे हो ये तिहत्तर पंद्रह के आसपास के हाई, ये बॉडी सिर्फ तिहत्तर डॉलर तक की बनी है क्रूड ऑयल में। बॉडी ऊपर की तिहत्तर बीस से ऊपर की बनेगी तो हम कुछ पॉजिटिविटी की तरफ जाएंगे। यूरो पे आते हैं। यह यूरो के कल के लेवल्स, कल का जो वीडियो था ये उसके लेवल्स हैं। आज ऑब्वियसली वीडियो लेवल चेंज होंगे। आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है देख लेते हैं। डॉलर इंडेक्स अभी भी पॉजिटिव जोन में ही है। डॉलर इंडेक्स के लेवल और नैस्डैक के लेवल आपको थोड़ी देर में मिलेंगे Market Commentary के अंदर। यूरो का आज का रेजिस्टेंस है नौ सौ बीस का, सपोर्ट है आज का आठ सौ चालीस का। ट्रेंड इसका फ्लैट हो चुका है।
तो रखिएगा ख्याल। अब आ जाते हैं ब्रिटिश पाउंड पे। यह है ब्रिटिश पाउंड, कल के लेवल्स हैं ये, कल का जो वीडियो था उसके लेवल्स हैं। आज का रेजिस्टेंस है सत्ताईस सौ का, इसका मतलब सिर्फ दस पिप्स दूर है पॉजिटिव जोन से ये। आज का सपोर्ट है छब्बीस सौ तीस का। ट्रेंड इसका फ्लैट है, बट अगर सत्ताईस सौ तोड़ के सस्टेन करता है तो फिर ज़रूर पॉजिटिव जोन में जा सकता है। सत्ताईस सौ के ऊपर सत्ताईस सौ पचास तक जा सकता है। बिटकॉइन पे आ जाते हैं, बयालीस हज़ार पाँच सौ डॉलर के आसपास चल रही है। कल का फर्रा ये है हमारा, कल के लेवल है ये। आज का रेजिस्टेंस में ज़रूर चेंज है और काफ़ी बड़ा चेंज है, पूरे एक हज़ार डॉलर का चेंज है। तैंतालीस हज़ार दो सौ का रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर जाके सस्टेन करता है तो पॉजिटिव जोन में बिटकॉइन को देखा जा सकता है। सपोर्ट में कोई चेंज नहीं है, ट्रेंड में भी कोई चेंज नहीं है। ट्रेंड तभी चेंज होगा जब रेजिस्टेंस के ऊपर जाके सस्टेन होगा और कोई बॉडी बनेगी। अब आते हैं एथेरियम पे। चौबीस सौ नब्बे का कल सपोर्ट था, चौबीस सौ नब्बे का सपोर्ट ब्रीच नहीं हुआ है, रेजिस्टेंस चेंज हो गया है। रेजिस्टेंस है आज का पच्चीस सौ साठ का। ट्रेंड इसका फ्लैट बना हुआ है, तो ख्याल रखिएगा। बाकी पेड सिग्नल्स और Market Commentary के लिए टीम का व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है, वेबसाइट पे जाके सारी डिटेल्स चेक कर सकते हैं आप। लाइव डेटा और ब्रेकिंग न्यूज़ का अपडेट टेलीग्राम और Twitter पे आएगा आपको, तो मेक श्योर आप दोनों जगह फॉलो करते हैं। टेलीग्राम पे ध्यान रखिएगा, बहुत सारे फेक चैनल हैं मेरे नाम से, तो जेन्युइन वाला ही ज्वाइन कीजिएगा लिंक से जाके। अब मिलेंगे कल के वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।